Hello friends, welcome back my channel in zibs creation. आज मैं आपको यहाँ पर अलग अलग तरह की जो carry bag होती है उनको रीयूज़ करना बताऊंगी। सिर्फ आपको यहाँ पर fold करना है, fold के अलावा आपको कुछ भी नहीं करना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर जो carry bag ली है, जो प्लास्टिक वाली और जो लॉक वाली होती है, मैंने उसी carry bag को ली है। तो आप इसको यहाँ पर पूरा उल्टी तरफ इसको हम इसको पहले हाफ fold कर लेंगे। देखिए मैंने इसको दूसरी तरफ घुमाते हुए मैंने यहाँ पर इसको हाफ fold कर लिया। तो हम इसको सेट कर लेंगे, थोड़ा सा हाथ अंदर सेट करते हुए कॉर्नर्स को। तो मैंने दोनों कॉर्नर्स को सेट करते हुए मैंने इसको हाफ fold कर लिया है। देखिए अंदर की तरफ से हम इस तरीके से खींचेंगे। खींचने के बाद अब हम यहाँ पर हाफ fold करने के बाद वापस से ऊपर की तरफ खींचेंगे, ताकि इसका फोल्ड हमें हाफ नहीं रखना, थोड़ा कम रखना है। तो मैंने यहाँ पॉलीथीन के मतलब 3 हिस्से कर लिए थे, उसके अकॉर्डिंग मैंने इसको fold कर लिया है। यहाँ पर देखिए नीचे की साइड कुछ ऐसा होगा, ऊपर की साइड से हमारा लॉक थोड़ा उल्टा हो गया है। तो इसको हम वापस से इसको इस तरीके से fold करेंगे ताकि हमारा क्या होगा, जो लॉक होगा वापस सीधे की तरफ आ जाएगा। तो देखिए हमने इसको यहाँ पर वापस इसको fold कर लिया है। तो टोटल हमने 3 fold किए हैं। तो मैं यहाँ पर इसको हाथ को अंदर डालते हुए बिल्कुल कॉर्नर्स को सेट करते हुए मैं यहाँ पर जो ये fold कर रही हूँ बिल्कुल सेट कर लूँगी। देखिए इस तरीके से यहाँ पर ये बिल्कुल मैंने fold करके इसको सेट कर लिया है। जो हमारा लॉक है, लॉक वाला हिस्सा थोड़ा ऊपर है। देखिए इस तरीके से इसके अंदर रैक बन जाएंगे। यहाँ पर देखिए इतने ये पार्ट बन के अंदर बन गए हैं। इसके बाद हमें यहाँ पर ऊपर से लॉक वाला सिस्टम भी रेडी हो गया है। हमारे घर में इस तरीके से देखिए काफ़ी डायरीज होती है, बैंक की, पासबुक, चेकबुक सब होती है। तो वो एक अगर आपके पास बैग आप नहीं बना सकते, सिलाई बिल्कुल नहीं आती, तो आप इस तरीके से यहाँ पर carry bag को fold करते हुए ये छोटा सा पाउच बैग बना के रेडी कर सकते हो। उसके बाद हमें यहाँ पर जो ये लॉक है, इस लॉक को बंद कर देंगे ताकि हमारी इसके अंदर सेफ रहे, गिरे ना। आप नीचे की साइड से भी यहाँ पर तीनों पाउच को मिलाते हुए आप यहाँ पर इसको स्टिच कर सकते हो। देखिए हमारा यहाँ पर ये पाउच बैग बनके बिल्कुल रेडी है। आप चाहो तो इसको अलमीरा में हैंग भी कर सकते हो, वरना आप इसको ऐसे ही सीधा कहीं भी रख सकते हो। तो हमारा देखिए पाउच बैग बनके रेडी है। नीचे की तरफ से ये कुछ इस तरीके से बनेगा। आप यहाँ पर नीचे पार्ट्स को ज्वाइन करते हुए ग्लू की हेल्प से इसको चिपका भी सकते हो। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो यहाँ पर मैंने देखी तो सिंपल carry bag होती है उसी को लिया है। आपके पास प्लेन carry bag है तो आपका organizer काफ़ी अच्छा लगेगा, इसलिए मैंने यहाँ पर carry bag को उल्टा कर लिया है। उल्टा करने के बाद मैं यहाँ पर इसको 4 fold कर लूँगी। इसको मैंने 4 fold कर लिया है। 4 fold देखिए यहाँ पर ये 4 fold है। आप चाहो तो ऊपर का जो हैंडल वाला पार्ट इसको हटा सकते हो। यहाँ पर नीचे की तरफ हाथ रखेंगे। हाथ रखते हुए मैं इसको ट्रायंगल शेप में इस तरीके से fold कर लूँगी। अब हमें बैक साइड करना है। बैक साइड में सेम प्रोसेस है। यहाँ पर इस तरफ हाथ रखेंगे ताकि हमारा ये कहीं बिखरे ना, और इसको हम दूसरी तरफ भी fold कर लेंगे। तो ये हम इतना fold करने के बाद वापस से हमें ट्रायंगल शेप में इसको इस तरफ fold कर लेना है और बैक करेंगे। बैक करने के बाद वहाँ जो दो पार्ट है उन दो पार्ट को एक पार्ट को इस तरफ fold कर लेंगे। तो देखिए हमारा यहाँ पर ये ट्रायंगल बन के रेडी है। अब उसके बाद हमें यहाँ पर एक पीस को उठाना है, इसको fold करना है। fold इतना करना है कि इसके सेंटर तक ही हमें fold करना है। दूसरी तरफ भी हम fold कर लेंगे। fold करने के बाद जो नीचे का हिस्सा एक्स्ट्रा है उसको हम यहाँ पर इस तरीके से fold कर लेंगे।
fold करने के बाद आप चाहो तो यहाँ पर सिलाई भी लगा सकते हो। ये जो लाइन है इस लाइन पे आप सिलाई लगा सकते हो, वरना आप यहाँ पर स्टेपल का भी यूज़ कर सकते हो। स्टेपल हमें यहाँ ऊपर वाले पार्ट पे ही करना है, नीचे वाले पार्ट पे नहीं करना है। नीचे वाले पार्ट पर करेंगे तो हमारा यहाँ पर जो organizer है वो साथ में स्टिच हो जाएगा, तो हमें सिर्फ ऊपर पर वाले पार्ट पे ही करना है। उसके बाद हमें दूसरी तरफ भी इसी तरीके से fold करना है और जो भी हमारा एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हम fold कर लेंगे। मैंने ऊपर वाला पार्ट कट नहीं किया था हैंडल वाला, क्योंकि मैंने जब कट करके बनाया था तो मेरा organizer काफ़ी छोटा बन गया था, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको कट नहीं किया। देखिए हमारा यहाँ पर ये बन के बिल्कुल रेडी है। अब इसको हम इस तरीके से खोल लेंगे। खोलने के बाद देखिए यहाँ पर ये स्क्वायर शेप का एक organizer बनकर बिल्कुल रेडी है। अब आप यहाँ पर सिलाई लगा के इसको और भी अच्छा बना सकते हो। मैंने यहाँ पर सिलाई नहीं लगाई है, सिर्फ स्टेपल करके ही मैंने इसको organizer को रेडी कर लिया है। आप यहाँ पर चाहो तो कार्डबोर्ड का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर कार्डबोर्ड की जगह मेरा बॉक्स टूट गया था तो उसका सिर्फ ढक्कन रहा है, तो मैं उस ढक्कन का ही यूज़ कर रही हूँ, ताकि ढक्कन प्लास्टिक है तो काफ़ी मजबूत है। तो मैंने यहाँ पर इसका प्लास्टिक का ढक्कन लगाया, आप इस जगह कार्डबोर्ड भी लगा सकते हो। अभी हमारा organizer रेडी टू यूज़ है। अब इसको हम कैसे भी यूज़ कर सकते हो। मैं तो इसको यूज़ करने वाली हूँ कि जब शादी और से वापस आते हैं रात को तो ज्वेलरी को हम अरेंज करके नहीं रह सकते, तो मैं इसको यहाँ पर खोल के एक बार एक साथ इसी के अंदर रख दूँगी, फिर सुबह उठ के हम इसको अच्छे से इसको अरेंज कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग इस बॉक्स को कैसे भी यूज़ कर सकते हो। देखिए हमारा यहाँ पर ये बॉक्स बन के बिल्कुल रेडी है। चलो हम चलते हैं अपने तीसरे आइडिया की तरफ। तो यहाँ पर जो मैंने carry bag वो ली है, जो हम मिठाई की दुकान से या फिर केक की दुकान से लेके आते हैं, वही carry bag है। तो मैंने इसको यहाँ पर हाफ fold कर लिया है। इसका जो विड्थ होती है वो काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन लेंथ इसकी कम होती है, तो हम इसको एक तरफ से fold कर लेंगे। fold करने के बाद यहाँ पर जो हैंडल है उस हैंडल को हम कट करके यहाँ लगा सकते हैं, वरना आप इसको यहाँ पर कट करके इसको अलग कर सकते हो, या फिर इसको अंदर की तरफ डालते हुए हम इसको सेट कर देंगे। अब हमें यहाँ पर इसी के साइज़ का कार्डबोर्ड लेना है। तो मैंने यहाँ पर देखिए अंदर की तरफ कार्डबोर्ड लगाया है ताकि हमारा नीचे का जो बेस है वो काफ़ी थोड़ा अच्छा हो जाए। यहाँ पर देखिए ये लग के रेडी है। आप चाहो तो नीचे हमारा यहाँ पर जो ये नीचे गैप है उसमें आप यहाँ पर कार्डबोर्ड डाल के इसको साइड के कॉर्नर्स को भी टाइट कर सकते हो। ये देखिए बीच में यहाँ पर जगह है तो यहाँ पर इन्हीं के साइज़ का कट करते हुए हम कार्डबोर्ड को डाल सकते हो। लेकिन कपड़े डालने के बाद हमारा organizer बिल्कुल सेट हो जाता है। देखिए मैं आपको कपड़े डाल के दिखाती हूँ। कपड़े डालने के बाद हमें साइड में कार्डबोर्ड की भी ज़रूरत नहीं रहती, सिर्फ नीचे हमें बेस में होता है थोड़ा मजबूत बनाने के लिए। देखिए यहाँ पर हमें ज़रूरत नहीं है, अगर आपके पास है और आप और अच्छा मजबूत बनाना चाहते हो तो आप यहाँ पर साइड में भी कार्डबोर्ड डाल सकते हो। तो यहाँ पर देखिए हमारा ये ऑर्गेनाइज बनके बिल्कुल रेडी है। चलो हम चलते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो यहाँ पर ये सेम जो carry bag होती है वैसी ही है, लेकिन इसकी लेंथ काफ़ी छोटी है। तो यहाँ पर इसको मैं हाफ fold नहीं कर सकती, तो मैंने इसके यहाँ पर सिर्फ कॉर्नर्स को ही fold किया। जैसे ही कॉर्नर्स को fold किया तो ये देखिए अपना बिल्कुल रेक्टेंगल शेप में आ गया है। अब यहाँ पर जो इसकी जो हैंडल है, हैंडल को आप कट कर लीजिए, नहीं तो मैं आपको यहाँ पर एक हैंडल वाला बता देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए इसको हैंडल को ऊपर करते हुए मैं यहाँ पर इसको स्टेपल कर लूँगी। आप यहाँ पर सिलाई मशीन या धागे का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर स्टेपल कर रही हूँ। स्टेपल करने से हमारा जो हैंडल है वो ऊपर की तरफ आ जाएंगे। देखिए हमारा हैंडल बन के ऊपर बिल्कुल रेडी है। आप यहाँ पर नीचे की तरफ और चारों कॉर्नर की तरफ कार्डबोर्ड डाल के भी इसको अच्छे से यूज़ कर सकते हो। तो मैं तो यहाँ पर इसको सीधा यूज़ करने वाली हूँ, मैं सिर्फ यहाँ पर नीचे बेस में ही यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं अपने कपड़े डाल लिए। कपड़े डालने के बाद हमारा यहाँ पर ऑर्गेनाइज बन के बिल्कुल रेडी है। अब आप इसको यहाँ पर किसी अलमीरा में या कहीं भी आप इसको हैंग भी कर सकते हो या फिर ऐसे ही अपनी रैंक पर रख सकते हो। तो हमारे यहाँ पर सारे ऑर्गेनाइज बन के बिल्कुल रेडी हो गए हैं। देखिए मैं आपको चार ऑर्गेनाइज एक साथ दिखाती हूँ। तो चार ऑर्गेनाइज बन के बिल्कुल रेडी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताना कौन सा ऑर्गेनाइज आपको सबसे अच्छा लगा। और अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.